तो आज हम बात करने वाले हैं भारत की जानी मानी लोकप्रिय कंपनी tata company के बारे में, जहां tata company न सिर्फ ऑटोमोटिव सेक्टर बल्कि पावर सेक्टर को भी आत्मनिर्भर बनाने में लगा हुआ है। जहां पर एक और बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है, जहां Tata Power की तरफ से भारत के लिए कंपनी को अब तक लगभग 13,500 करोड़ रुपए के सोलर टेंडर मिल चुके हैं। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। कंपनी के मुताबिक इन सभी प्रोजेक्ट में सेल्स और मॉड्यूल की मैन्युफैक्चरिंग भारत में ही की जाएगी। जानकारी के लिए आपको बता दें कि Tata Power की तरफ से देश का सबसे बड़ा चार्जिंग स्टेशन को डेवलप किया गया है, जो आने वाले फ्यूचर में और भी ज़्यादा विकसित किया जाएगा। अगर बात करें हम Tata Power के एक नए अपडेट के बारे में, तो टाटा को हाल ही में NHPC यानी national hydro electric power corporation की तरफ से 1731 करोड़ रुपए की सोलर परियोजना का टेंडर दिया गया है, जहां पर CPSU scheme के तहत टाटा की तरफ से यह Solar Panel Rajasthan के IREDA में लगाया जाएगा। कंपनी के मुताबिक अब कंपनी अपने लिए हुए प्रोजेक्ट को पूरे फोकस के साथ करने जा रही है, जिसके मुताबिक सिर्फ 18 महीने के अंदर इस प्रोजेक्ट को बना करके कंप्लीट कर दिया जाएगा। कंपनी के इस प्रोजेक्ट से लगभग 6,36,906 carbon उत्सर्जन को बहुत ही आसानी से रोका जा सकेगा। इस प्रोजेक्ट से लगभग एक साल में 750 मिलियन यूनिट इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस की जाएगी। कंपनी के मुताबिक इस प्रोजेक्ट में भारत में ही बने सेल्स और मॉड्यूल का इस्तेमाल किया जाएगा, किसी भी पार्ट को भारत में इंपोर्ट नहीं किया जाएगा। वहीं टाटा मोटर्स के सीईओ डॉक्टर प्रवीण सिन्हा जी का कहना है कि भारत आधुनिक टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके इन सभी सेल्स और मॉड्यूल की मैन्युफैक्चरिंग भारत में स्वदेशी रूप से कर रहा है और भारत में इसके चलते कंपनी को लगभग 13,500 करोड़ रुपए की सोलर परियोजना मिल चुकी है। अगर देखा जाए तो कंपनी लगभग 9.7 गीगावाट तक के ऑर्डर को पार करने वाली है। वहीं Tata Power सोलर सिस्टम ने इससे पहले 5 मई को लगभग 5,500 करोड़ रुपए के एक गीगावाट सोलर परियोजना का सबसे बड़ा टेंडर भी जीता था, जो कि भारत का सबसे बड़ा सौर इंजीनियर प्रोजेक्ट था। कंपनी के मुताबिक इन सभी प्रोजेक्ट में मेक इन इंडिया के तहत बनाए हुए सेल्स और मॉड्यूल्स का उपयोग किया जाएगा। टाटा ग्रुप इलेक्ट्रिकल व्हीकल से लेकर इलेक्ट्रिक बस और अब पावर सेक्टर में भी आत्मनिर्भर बनने जा रहा है, जहां CESL की तरफ से टाटा को made in India electric bus बनाने का एक बहुत बड़ा कॉन्ट्रैक्ट भी दिया गया है। बीते महीनों में टाटा ने अपनी कई कॉन्सेप्ट इलेक्ट्रिक व्हीकल को भी लॉन्च किया है। अब Tata Power देश के पावर सेक्टर को भी आत्मनिर्भर बनाने में लगा हुआ है। टाटा के इस प्रोजेक्ट के बारे में आपकी क्या राय है, हमें कमेंट में जरूर लिखिएगा। ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। हम फिर मिलते हैं एक नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। जब तक अपना और अपने बड़ों का ख्याल रखिएगा।